नमस्कार, ग्लिब्स डॉट इन में आपका स्वागत है, जहां इस वक्त पूरी दुनिया की नजरें फीफा विश्व कप के फाइनल मुकाबले पर टिकी है। वहीं बेंगलुरु के भविष्य क्रिकेट स्टार्स को किन्हीं नजरों का इंतजार है। आरटी नगर में एक किराए के घर में रहने वाले इन स्टार्स को क्रिकेट पिच में आगे बढ़ने के लिए उनके पिता ऑटो चला रहे हैं। 45 साल के रहमान शरीफ शहर के वह ऑटो ड्राइवर है जो अपने बच्चों को पढ़ाने के साथ-साथ स्पोर्ट्स में भी आगे ले जाना चाहते हैं। रहमान ने अपने ऑटो में एक अपील लिखवाई है कि लोग उनके बच्चों को आगे लेकर जाने के लिए उनकी मदद करें। पिछले 26 साल से शहर में ऑटो चला रहे रहमान किराए का ऑटो चलाकर अपने बच्चों को उनके सपनों में रंग भरने का मौका दे रहे हैं। महीने में करीब पंद्रह हजार कमाने वाले रहमान के लिए बच्चों की फीस, ऑटो और घर का किराया देने के बाद किसी तरह घर चलाते हैं। इसके बावजूद वह अपने तीनों बच्चों को कर्नाटक क्रिकेट एकेडमी भेज रहे हैं। वह कहते हैं, मेरे बच्चे स्पोर्ट्स में बहुत अच्छे हैं। उन्होंने गोल्ड मेडल और ट्रॉफी जीती है। यही वजह है कि मैंने उनका admission Karnataka institute of cricket में करवाया है। मैं फीस नहीं भर सकता, लेकिन खुशी है कि कोच उन्हें फ्री में ट्रेनिंग दे रहे हैं। शरीफ के तीनों बच्चे क्रिकेट में अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। रहमान खुश है कि बच्चों को मुफ्त में ट्रेनिंग मिल रही है, लेकिन आगे की ट्रेनिंग और पढ़ाई दोनों के लिए वह पैसा जुटाने में लगे हैं। उन्हें बच्चों के लिए स्पॉन्सर्स चाहिए। इसके लिए उन्होंने अपने ऑटो में अपील की है कि लोग मदद करें। उनका सबसे बड़ा बेटा फजुल्ला 16 साल का है। वह फास्ट बॉलर है और हाल ही में अंडर 16 स्टेट जोनल टीम में उसका चयन हुआ है। बाकी दोनों बच्चे 15 साल की नगमा और 14 साल के रिजवान को भी कोच फ्री में ट्रेनिंग देने को राजी हो गए हैं। नगमा मीडियम पेसर है और रनिंग, डिस्क थ्रो और शॉट पुट जैसे कई और खेलों में उसके करीब 15 गोल्ड सिल्वर मेडल मिल चुके हैं। वहीं सबसे छोटे रिजवान स्पिन बॉलर है और अभी ट्रेनिंग के शुरुआती दौर में है। केआईओसी के इरफान सैद भी शरीफ परिवार के उभरते सितारे को लेकर खुश है। वह कहते हैं, फजुल्ला और नगमा अच्छा क्रिकेट खेल रहे हैं। दोनों अच्छे फास्ट बॉलर्स हैं और उनका भविष्य सुनहरा होगा।
For more information, log on to www.glibs.in.